हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे खेल और स्वास्थ्य, यूपी बोर्ड का पाठ छः। पाठ का नाम है प्राणायाम। तो देखिए दोस्तों, हम इस पाठ का सभी प्रश्न उत्तर देखेंगे। जैसा कि कक्षा छः, सात और आठ तीनों कक्षाओं का एक ही किताब है। तो चलिए इस पाठ का हम सभी प्रश्न उत्तर देखते हैं। जैसा कि प्रश्न वन है, प्राण किसे कहते हैं? इसका उत्तर हो जाएगा श्वास को जीवन शक्ति या प्राण कहते हैं। अगला प्रश्न दो नंबर है, मनुष्य एक मिनट में कितनी बार श्वास लेता है? इसका उत्तर हो जाएगा मनुष्य एक मिनट में सोलह से अठारह बार सांस लेता है। अगला प्रश्न तीन नंबर, प्राणायाम किसे कहते हैं? प्राणायाम के पांच लाभ बताइए। इसका उत्तर हो जाएगा प्राण शक्ति या श्वास अंदर लेने और बाहर छोड़ने की क्रिया पर नियंत्रण करना ही प्राणायाम कहलाता है। प्राणायाम के पांच लाभ निम्नलिखित हैं। पहला, प्राणायाम करने से मस्तिष्क का तनाव कम होता है। दूसरा, प्राणायाम करने से शरीर निरोग रहता है। तीसरा, नियमित प्राणायाम करने से पाचन शक्ति और स्मरण शक्ति बढ़ती है। चौथा, प्राणायाम से दीर्घ श्वसन का अभ्यास स्वतः होने लगता है, इससे हमारी आयु बढ़ती है। पांचवा, प्राणायाम करने से क्रोध, चिंता, निराशा और भय जैसे विकार दूर हो जाते हैं। अगला प्रश्न है चार नंबर, भस्त्रिका प्राणायाम कैसे किया जाता है, इसके चरण बताइए। इसका उत्तर हो जाएगा भस्त्रिका प्राणायाम तीन से पाँच मिनट तक किया जाता है। इसे करने के लिए सर्वप्रथम पद्मासन में बैठ जाएं। दोनों नासिकाओं में सांस अंदर खींचें तथा बिना अंदर रोके पूरी ताकत से बाहर निकालें। अगला प्रश्न है पाँच नंबर, प्राणायाम करने से सामान्य नियम क्या है? इसमें पूछ रहा है कि प्राणायाम करने के सामान्य नियम क्या है, किन्हीं पांच नियमों को बताइए। जैसा कि हमने यहाँ पर पांच नियम लिखा है। पहला है, प्राणायाम के लिए सिद्धासन या पद्मासन में बैठना ठीक होता है। यदि इन आसनों में बैठने में कष्ट हो तो सुखासन में बैठकर प्राणायाम करें। दूसरा, बैठने के लिए दरी या कंबल का प्रयोग करें। ग नंबर, सांस सदैव नासिक से ही ले, मुंह से कदापि सांस न ले।
भोजन के तुरंत बाद प्राणायाम कभी भी नहीं करना चाहिए। भोजन के चार या पाँच घंटे बाद ही प्राणायाम करना ठीक होता है। पांचवा है, प्राणायाम स्वच्छ एवं खुली जगह पर करें। अगला प्रश्न छः नंबर है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जैसा कि हमने यहाँ पर पूर्ति करके दिखाया है, दिया है नियमित प्राणायाम करने से यहाँ पर रिक्त स्थान है, यहाँ पर भी रिक्त स्थान है, बढ़ती है। तो अगर हम नियमित प्राणायाम करते हैं तो पाचन शक्ति और स्मरण शक्ति बढ़ती है। तो यहाँ पर भर देंगे हम पाचन शक्ति, यहाँ पर स्मरण शक्ति। अगला प्रश्न है, प्राणायाम के द्वारा यहाँ पर रिक्त स्थानें मजबूत होती हैं और रक्त संचार तेज हो जाता है। तो प्राणायाम के द्वारा फेफड़े, यहाँ पर भरेंगे हम फेफड़े मजबूत हो जाते हैं और रक्त संचार तेज हो जाता है। अगला है ग नंबर, प्राणायाम यहाँ पर रिक्त स्थान खुली जगह पर करें। तो प्राणायाम स्वच्छ, यहाँ पर हम भरेंगे स्वच्छ एवं खुली जगह पर करें, यहाँ पर भरेंगे स्वच्छ। अगला है घ नंबर, प्राणायाम के लिए यहाँ पर रिक्त स्थान है, यहाँ पर भी रिक्त स्थान है में बैठना ठीक है। तो पूछ रहा है कि प्राणायाम के लिए कहाँ पर बैठना ठीक है, तो यहाँ पर भरेंगे सिद्धासन या पद्मासन। तो देखिए दोस्तों, इसमें इतना ही प्रश्न दिया था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।